गणना ग्रंथ अध्याय दस। प्रभु ने मूसा से कहा, दो तुरहियों बनवाओ, तुम उन्हें चांदी से गड़वाओ, उनसे लोगों को बुलाने और शिविर उठाने की सूचना देने का काम लो। जब दोनों बजाई जाएंगी तो सारा समुदाय तुम्हारे पास दर्शन कक्ष के द्वार पर एकत्रित हो जाएगा। जब केवल एक ही तुरही बजाई जाएगी तब तुम्हारे पास नेतागण, इजरायली वंशों के मुखिया एकत्रित हो जाएंगे। जब उससे देर तक जोरों की आवाज हो तब पूर्व दिशा के पड़ाव प्रस्थान करेंगे। जब दूसरी बार जोरों से देर तक आवाज हो तो दक्षिण के पड़ाव प्रस्थान करेंगे। जब प्रस्थान करना हो तो देर तक जोरों की आवाज में उन्हें बजाया जाए, और जब समुदाय को एकत्रित करना हो तो देर तक जोर से बजवाकर सामान्य रूप से बजवाओ। हारून के याजक पुत्र तुरही बजाएं। यह तुम्हारी पीढ़ियों के लिए चिरस्थायी आदेश है। जब अपने देश में तुमको सताने वाले शत्रु के विरुद्ध लड़ाई करनी पड़े तब लगातार जोर से तुरहियां बजवाओ। इससे प्रभु तुम्हारे ईश्वर को तुम्हारा स्मरण हो जाएगा और तुम अपने शत्रुओं के हाथों से सुरक्षित रहोगे। अपने आनंद के दिनों, अपने उत्सवों, अमावस की होम बलियों और शांति बलियों के अवसरों पर तुरहियां बजवाओ। ये प्रभु को तुम्हारा स्मरण कराएगी। मैं प्रभु तुम्हारा ईश्वर हूँ। दूसरे वर्ष के दूसरे महीने के बीसवें दिन बादल विधान की मंजूषा के निवास से ऊपर उठा। तब इजरायली लोग भी SINAI के उजाड़ खंड से शिविर उठाते हुए आगे की ओर बढ़े। बादल परान नामक उजाड़ खंड में रुक गया। यह पहला अवसर था कि प्रभु के द्वारा मूसा को दी गई आज्ञा के अनुसार प्रस्थान किया गया। सबसे पहले यूदा कुल के लोगों ने अपने दलों के अनुसार अपने झंडे के साथ प्रस्थान किया। उनके समुदाय का नेता अमीनादाब का पुत्र नहशोन था। शुआर का पुत्र नथनाएल इसाकर कुल वालों का नेता था। हेलोन का पुत्र एलियाब जबुलोन कुल वालों का नेतृत्व कर रहा था।
तब निवास का शिविर उठाया गया और गेर्शोनी और मरारी लोगों ने प्रस्थान किया, जो निवास का परिवहन करते थे। फिर रूबेन कुल के लोगों ने अपने दलों के अनुसार अपने झंडे के साथ प्रस्थान किया। उनके समुदाय का नेता शदेऊर का पुत्र एलीसूर था। शूरीशद्दै का पुत्र शलूमीएल सिमोन कुल का नेता था। दवेल का पुत्र एलियासाफ गाद कुल वालों का समुदाय का नेता था। इसके बाद कहातियों ने प्रस्थान किया, जो पवित्र वस्तुएँ ढोया करते थे। इनके पहुँचने के पहले ही निवास का शिविर तान दिया गया था। इसके बाद एफ्राइम कुल के लोगों ने अपने झंडे के साथ अपने दलों के अनुसार प्रस्थान किया। अमीहूद का पुत्र एलीशमा उनके समुदाय का नेता था। पदाहसूर का पुत्र गमालियल मनसे कुल वालों का नेतृत्व कर रहा था। गिदोनी का पुत्र अबीदान बिन्यामीन कुल वालों के समुदाय का नेता था। अंत में दान कुल के लोगों ने अपने झंडे के साथ अपने दलों के अनुसार प्रस्थान किया। अमीशद्दै का पुत्र अहीएजेर उनके समुदाय का नेता था। अक्रोन का पुत्र पगीएल अशेर कुल वालों के समुदाय का नेता था और एनान का पुत्र अहीरा नफ्ताली कुल का नेता था। इसी क्रम में इज़राइलियों के दलों को प्रस्थान करना पड़ता था और इसी के अनुसार उन्होंने प्रस्थान किया। मूसा ने अपने ससुर मिद्यानी रूएल के पुत्र होबाब से कहा, अब हम वह देश जाएँगे जिसके विषय में प्रभु ने यह वचन दिया था कि मैं उसे तुम्हें दे दूँगा। तुम भी हमारे साथ चलो, हम तुम्हारी भलाई करेंगे, क्योंकि प्रभु ने इज़राइलियों की भलाई करने का वचन दिया है। परंतु उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाऊँगा, मैं अपने देश में अपने कुटुंबियों के पास लौट जाऊँगा। तब मूसा ने निवेदन किया, हमें नहीं त्यागना, क्योंकि तुम उजाड़ खंड के उन सब स्थानों को जानते हो जो पड़ाव डालने के लिए उपयुक्त होंगे। इसलिए तुम हमारे पथ प्रदर्शक बन जाओ। यदि तुम हमारे साथ चलोगे तो हम भी तुम्हारे वैसे ही भलाई करेंगे जैसी प्रभु हमारी करेगा। तब उन्होंने प्रभु के पर्वत से अपनी तीन दिन की यात्रा के लिए प्रस्थान किया। तीन दिन की इस यात्रा में प्रभु के विधान की मंजूषा उनके आगे चलती रही, जिससे उसके माध्यम से ठहरने के स्थान का पता चले। जब वे अपना शिविर उठाते, तब दिन में प्रभु का बादल उनके ऊपर छाया रहता। जब मंजूषा आगे बढ़ने लगी, तब मूसा कहता, प्रभु उठ खड़ा हो जा, जिससे तेरे शत्रु तितर बितर हो जाएँ और तेरे विरोधी तेरे सामने से भाग जाएँ।
और जब वह ठहर जाती तब वह कहता, प्रभु इन लाखों इजरायलियों के पास लौट आ। गणना ग्रंथ अध्याय ग्यारह। लोग अपने कष्टों के कारण प्रभु के विरुद्ध बुनबुनाने लगे। इससे प्रभु का कोप भड़क उठा। प्रभु की अग्नि उनके बीच प्रज्वलित हुई और उसने शिविर का एक कोना जला दिया। लोगों ने मूसा को सहायता के लिए पुकारा। मूसा ने प्रभु से प्रार्थना की और अग्नि बुझ गई। इसलिए उस स्थान का नाम तबेरा पड़ गया, क्योंकि वहां उनके बीच प्रभु की अग्नि प्रज्वलित हुई थी। उनके साथ चलने वाले छोटे लोग स्वादिष्ट भोजन के लिए लालायित हो उठे और इजरायली भी विलाप करने लगे। उन्होंने यह कहा, कौन हमें खाने के लिए मांस देगा? हाय, हमें याद आता है कि हम मिस्र में मुफ्त मछली खाते थे, साथ ही खीरा, तरबूज, गंदना, प्याज और लहसुन। अब तो हम भूखों मर रहे हैं, हमें कुछ भी नहीं मिलता। मन्ना के सिवा हमें और कुछ दिखाई नहीं देता। मन्ना धनिया के बीज जैसा था, उसका रंग रूप गुग्गुल के सदृश था। लोग उसे बटोरने जाते थे, चक्की में पीसते या ओखली में कूटते थे और बर्तनों में उबाल कर उसकी रोटियां पकाते थे। उसका स्वाद तेल में तले हुई पूरी जैसा था। जब रात को ओस शिविर पर उतरती थी तो मन्ना भी गिरता था। मूसा ने लोगों को कहा, हर परिवार को अपने अपने तंबू के द्वार पर विलाप करते सुना। प्रभु का क्रोध भड़क उठा। मूसा को यह बहुत बुरा लगा और उसने प्रभु से यह कहा, तू अपने दास को इतना दुख क्यों दे रहा है? तू मुझ पर इतना अप्रसन्न क्यों है कि तूने इस प्रजा का पूरा भार मुझ पर ही डाल दिया है? क्या मैंने इसे उत्पन्न किया है जो तू मुझसे कहता है, जिस तरह दाई दूध पीते बच्चे को संभालती है, तुम इसे गोद में उठाकर उस देश ले जाओ जिसे मैंने इसके पूर्वजों को देने की शपथ खाई है। मैं इन सब लोगों के लिए कहाँ से मांस ले आऊं? वे विलाप करते हुए मुझसे कहते हैं, हमें खाने के लिए मांस दीजिए। मैं अकेले ही इस प्रजा को नहीं संभाल सकता। मैं यह भार उठाने में असमर्थ हूँ। यदि मेरे साथ तेरा यही व्यवहार हो तो यह अच्छा होता कि तू मुझे मार डालता। यह संकट मुझसे दूर करने की कृपा कर। प्रभु ने मूसा से कहा, इजरायलियों में से सत्तर वयोवृद्धों को बुलवाओ, जिनके विषय में तुम जानते हो कि वे जनता के नेता और शास्त्री हैं। उन्हें दर्शन कक्ष ले जाकर अपने साथ खड़ा करो। मैं आकर वहां तुम्हारे साथ बात करूंगा। जो शक्ति तुम्हें मिली है, मैं उसका कुछ अंश वापस लेकर उन्हें प्रदान करूंगा।
इस तरह वे तुम्हारे साथ इस जाति का भार संभालेंगे और तुम्हें इससे अकेले ही नहीं उठाना पड़ेगा। लोगों से यह भी कहो कि कल के लिए तुम अपने को पवित्र करो, क्योंकि तुम्हें मांस खाने को मिलेगा। तुम लोगों ने तो प्रभु के विरुद्ध भुनभुनाते हुए कहा, कौन हमें मांस खाने को देगा? मिस्र में हमारी दशा कितनी अच्छी थी, इसलिए प्रभु तुम्हें मांस खाने को देगा। न एक दिन, न दो दिन, न पाँच दिन, न दस दिन, बल्कि तुम महीने भर मांस खाओगे, यहाँ तक कि उससे तुम्हें अरुचि हो जाएगी और तुम उब जाओगे, क्योंकि तुमने अपने साथ रहने वाले प्रभु को तुच्छ समझा और यह कहते हुए उसके सामने पश्चाताप प्रकट किया कि हम मिस्र से क्यों निकल आए। मूसा ने कहा, ये लोग जिनके साथ मैं हूँ छह लाख पैदल सैनिक हैं, तो भी तू कह रहा है कि मैं उनके लिए इतना मांस जुटा दूंगा कि वे महीने भर खाएंगे। तो क्या इतनी भेड़ें और बछड़े काटे जा सकते हैं कि वे उनके लिए पर्याप्त हों? अथवा कोई उनके लिए समुद्र की सब मछलियां पकड़े तो क्या वे भी उनके लिए पर्याप्त होंगी? प्रभु ने मूसा को उत्तर दिया, क्या प्रभु में इतना भी शक्ति नहीं है कि वह ऐसा कर सके? तुम स्वयं देखोगे कि मैं जो कह रहा हूं वह सच होगा या नहीं। मूसा ने जाकर लोगों को प्रभु के ये शब्द सुनाए। उसने सत्तर वयोवृद्धों को बुलाकर दर्शन कक्ष के आसपास खड़ा कर दिया। तब प्रभु बादल में आकर मूसा से बात करने लगा और उसने मूसा की शक्ति का कुछ अंश सत्तर वयोवृद्धों को प्रदान किया। इसके फलस्वरूप उन्हें एक दिव्य प्रेरणा का अनुभव हुआ और वे भविष्यवाणी करने लगे। बाद में उन्हें फिर ऐसा अनुभव नहीं हुआ। दो पुरुष शिविर में रह गए थे। एक का नाम था एल्दाद और दूसरे का मेदाद। यद्यपि वे दर्शन कक्ष में नहीं आए थे, तब भी उन्हें दिव्य प्रेरणा का अनुभव हुआ, क्योंकि वे चुने हुए वयोवृद्धों में से थे और वे शिविर में ही भविष्यवाणी करने लगे। एक नवयुवक दौड़कर मूसा से यह कहने आया, एल्दाद और मेदाद शिविर में भविष्यवाणी कर रहे हैं। नून के पुत्र योशुआ ने, जो बचपन में मूसा की सेवा करता था, वह कहकर अनुरोध किया, मूसा गुरुवर, उन्हें रोक दीजिए। इस पर मूसा ने उसे उत्तर दिया, क्या तुम मेरे कारण ईर्ष्या करते हो? अच्छा यही होता कि प्रभु सबों को प्रेरणा प्रदान करता और प्रभु की सारी प्रजा भविष्यवाणी करती। इसके बाद मूसा और इजरायलियों के नेता शिविर लौट आए।
प्रभु की आज्ञा से समुद्र की ओर से हवा आई और अपने साथ बटेरे ले आई और उन्हें आसपास गिरा दिया। उन्होंने शिविर के चारों ओर एक दिन की यात्रा की दूरी तक और दो हाथ की ऊंचाई तक सारी पृथ्वी ढक ली। तब लोग उस दिन और रात तथा दूसरे दिन भी जा जाकर बटेरे पकड़ने लगे। किसी ने भी सौ मन से कम नहीं बटोरा। उन्होंने सुखाने के लिए लोगों ने उन्हें शिविर के आसपास रख दिया। वे उनका मांस पूरा खा भी नहीं पाए थे कि प्रभु का क्रोध लोगों पर भड़क उठा और प्रभु ने उन लोगों पर एक भारी व्यधि भेज दी। इसलिए उस स्थान का नाम किब्रोत हतावा पड़ गया, क्योंकि वहीं उन लोगों को दफनाया गया जो स्वादिष्ट भोजन के लिए लालायित हो उठे थे। लोग किब्रोत हतावा से आगे चलकर हसेरोत पहुंचे और हसेरोत में ठहर गए।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय पचहत्तर। ईश्वर, हम तुझे धन्यवाद देते हैं। हम तेरा नाम लेते हुए और तेरे अपूर्व कार्यों का बखान करते हुए तुझे धन्यवाद देते हैं। निर्धारित समय आने पर मैं स्वयं निष्पक्षता से न्याय करूंगा। पृथ्वी अपने सब निवासियों के साथ ढह जाएगी। क्या मैंने उसके खंभों को स्थापित नहीं किया? मैंने घमंडियों से कहा, घमंड मत करो और दुष्टों से अपना सिर मत उठाओ। अपना सिर उतना ऊंचा मत उठाओ। ईश्वर के सामने धृष्टता मत करो, क्योंकि ना तो पूर्व से, ना पश्चिम से और ना मरुभूमि से उद्धार संभव है। ईश्वर ही न्याय करता है। वह एक को नीचा दिखाता और दूसरे को ऊंचा उठाता है। तिक्त उफनाती मदिरा से भरा प्रभु के हाथ में एक प्याला है। वह उसमें से उड़ेलता है। पृथ्वी के सब दुष्ट जनों को उसे तलछट तक पीना है। मैं सदा उसकी घोषणा करता रहूंगा। मैं याकूब के ईश्वर की स्तुति करूंगा। मैं सब दुष्टों का सिर झुकाऊंगा, किंतु धर्मी का सिर ऊंचा उठाया जाएगा। प्रेरित चरित अध्याय ग्यारह। यरूशलेम में पेत्रुस का स्पष्टीकरण। प्रेरितों तथा यहूदिया के भाइयों को यह पता चला कि गैर यहूदियों ने भी ईश्वर का वचन स्वीकार किया है। जब पेत्रुस यरूशलेम पहुंचा तो यहूदी विश्वासियों ने उसकी आलोचना करते हुए कहा, आपने गैर यहूदियों के घर में प्रवेश किया और उनके साथ भोजन किया। इस पर पेतरुस ने क्रम से सारी बातें समझाते हुए कहा, मैं योप्पे नगर में प्रार्थना करते समय आत्मा से अविष्ट हो गया। मैंने देखा कि लंबी चौड़ी चादर जैसी कोई चीज स्वर्ग से उतर रही है और उनके चारों कोने मेरे पास पृथ्वी पर रखे जा रहे हैं। मैंने उस पर दृष्टि गड़ाकर देखा कि उसमें पृथ्वी के चौपाले, जंगली जानवर, रेंगने वाले जीव जंतु और आकाश के पक्षी हैं। मुझे एक वाणी यह कहते हुए सुनाई पड़ी, पेतरुस, उठो, मारो और खाओ। मैंने कहा, प्रभु, कभी नहीं, मेरे मुंह में कभी कोई अपवित्र अथवा अशुद्ध वस्तु नहीं पड़ी। उत्तर में स्वर्ग से दूसरी बार यह वाणी सुनाई पड़ी, ईश्वर ने जिसे शुद्ध घोषित किया तुम उसे अशुद्ध मत कहो। तीन बार ऐसा ही हुआ और इसके बाद वह चीज फिर स्वर्ग में ऊपर उठा ली गई। उसी समय कैसरिया से मेरे पास भेजे हुए तीन आदमी उस घर के सामने आ पहुंचे जहां मैं ठहरा हुआ था। आत्मा ने मुझे आदेश दिया कि मैं बेखटके उनके साथ जाऊं। ये छह भाई मेरे साथ हो लिए और हमने उस मनुष्य के घर में प्रवेश किया। उसने हमें बताया कि उसने अपने यहाँ एक स्वर्गदूत को देखा जिसने उससे यह कहा, आदमियों को योप्पे भेजिए और सिमोन को जो पेतरुस कहलाते हैं बुलाए। वह जो शिक्षा सुनाएंगे उसके द्वारा आपको और आपके सारे परिवार को मुक्ति प्राप्त होगी। मैंने बोलना आरंभ किया ही था कि पवित्र आत्मा उन लोगों पर उतरा जैसे कि वह प्रारंभ में हम पर उतरा था। उस समय मुझे प्रभु का वह कथन याद आया, यूहन्ना जल का बपतिस्मा देता था, परंतु तुम लोगों को पवित्र आत्मा का बपतिस्मा दिया जाएगा। जब ईश्वर ने उन्हें वही वरदान दिया जो हमें प्रभु ईसा मसीह में विश्वास करने वालों को मिला है, तो मैं कौन था जो ईश्वर के विधान में बाधा डालता।
ये बातें सुनकर वे शांत हो गए और उन्होंने यह कहते हुए ईश्वर की स्तुति की, ईश्वर ने गैर यहूदियों को भी यह वरदान दिया कि वे उसकी ओर अभिमुख होकर जीवन प्राप्त करें। अंताकिया में कलीसिया की स्थापना। स्तेफनुस को लेकर यरूशलेम में अत्याचार प्रारंभ हुआ था। जो लोग इसके कारण बिखर गए थे वे फेनिसिया, कुप्रस तथा अंताकिया तक पहुंच गए। वे यहूदियों के अतिरिक्त किसी को सुसमाचार नहीं सुनाते थे, किंतु उनमें से कुछ कुप्रस तथा कुराने के निवासी थे और वे अंताकिया पहुंचकर यूनानियों को भी प्रभु ईसा का सुसमाचार सुनाते थे। प्रभु उनकी सहायता करता था। बहुत से लोग विश्वासी बनकर प्रभु की ओर अभिमुख हो गए। यरूशलेम की कलीसिया ने उन बातों की चर्चा सुनी और उसने बारनबास को अंताकिया भेजा। जब बारनबास ने वहां पहुंचकर ईश्वरीय अनुग्रह का प्रभाव देखा तो वह आनंदित हो उठा। उसने सबों से अनुरोध किया कि वे सारे हृदय से प्रभु के प्रति ईमानदार बने रहें, क्योंकि वह भला मनुष्य था और पवित्र आत्मा तथा विश्वास से परिपूर्ण था। इस प्रकार बहुत से लोग प्रभु के शिष्य में सम्मिलित हो गए। इसके बाद बारनबास साउल की खोज में तारसुस चला गया और उसका पता लगाकर उसे अंताकिया ले आया। दोनों एक पूरे वर्ष तक वहां की कलीसिया के यहाँ रहकर बहुत से लोगों को शिक्षा देते रहे। अंताकिया में शिष्यों को पहले पहल मसीही नाम मिला। बारनबास तथा साउल की यरूशलेम यात्रा। उन दिनों कुछ नबी यरूशलेम से अंताकिया आए। उनमें एक जिसका नाम आगाबुस था, उठ खड़ा हुआ और आत्मा की प्रेरणा से बोला कि सारी पृथ्वी पर घोर अकाल पड़ने वाला है। यह अकाल वास्तव में सम्राट क्लौदियुस के राज्यकाल में पड़ा। शिष्य ने निश्चित किया कि यहूदियों के भाइयों की सहायता के लिए उनमें प्रत्येक अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार चंदा भेज देगा।
तदनुसार उन्होंने बारनबास तथा साउल के हाथ अध्यक्षों को चंदा भेजा।